Hello guys, welcome back to our channel KN ACADEMY. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tcs bps का selection process. तो गाइस, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि tcs का जो बीपीएस का रजिस्ट्रेशन होता है वो क्या होता है। तो जब tcs हायर करती है फ्रॉम बीपीएस के लिए, तो उसमें हमारे थ्री इयर्स डिग्री के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, लाइक बीए, बीसीए, बीएससी। तो इसमें सारे थ्री इयर्स डिग्री वाले स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग होता है, वो हम देखते हैं। तो गाइस, एक एक करके मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा कि इसका प्रोसेस क्या होता है वन बाई वन, इसमें कितने नंबर ऑफ राउंड्स होते हैं, किस तरीके से हमें प्रिपेयर करना चाहिए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम देखते हैं कि इसमें टोटल नंबर ऑफ राउंड्स क्या होता है selection process के। तो यहाँ पे हमारे थ्री राउंड्स होते हैं। सबसे पहला जो हमारा होगा ऑनलाइन टेस्ट। ऑनलाइन टेस्ट के बाद होता है technical interview and HR interview. Guys, अब वन बाई हम वन डिस्कस करेंगे कि ऑनलाइन टेस्ट में हमारा क्या पूछा जाएगा एंड टेक्निकल में क्या होता है एंड एचआर में क्या होता है, एंड आफ्टर शॉर्टलिस्टिंग आपको किस तरीके के वहाँ पर लाइक डिफ़िकल्टी फेस होगी एंड आपको किस तरीके से इस interview को क्रैक करना है। ओके, सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसके ऑनलाइन टेस्ट की। ओके, अगर हम बात करें यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट की, सो ऑनलाइन टेस्ट में हमारे कितने सेक्शन होते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या सिलेबस है, क्या क्या आपको प्रिपेयर करके जाना है, तो एक एक करके मैं डिस्कस करूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ऑनलाइन टेस्ट है वो हमारा एलिमिनेशन राउंड है। बेसिकली tcs bps के जो भी selection process में आपके राउंड्स हैं, like online test, technical interview and HR interview, सारे राउंड्स हमारे एलिमिनेशन राउंड हैं। अगर आपने एक भी राउंड क्लियर नहीं कर पाया then आप नेक्स्ट राउंड के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। अगर हम बात करें इसमें सेक्शन की, तो टोटल हमारे थ्री सेक्शन होते हैं। थ्री सेक्शन, जो हमारा फर्स्ट सेक्शन होता है, फर्स्ट सेक्शन जो होता है हमारा न्यूमेरिकल एबिलिटी। तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में हमारे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होते हैं, 26, एंड 26 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको 40 मिनट दिए जाएंगे। तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में हमारे 26 क्वेश्चन है, 45 मिनट। एंड सेकंड सेक्शन की अगर हम बात करें तो हमारा होता है verbal, verbal ability. Verbal ability में हमारे क्वेश्चंस यहाँ पे होते हैं 24, 24 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको दिए जाते हैं 30 minute for verbal ability. And third जो हमारा सेक्शन होता है reasoning, reasoning ability. Reasoning ability में हमारे क्वेश्चन होते हैं थर्टी क्वेश्चन एंड थर्टी क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको दिए जाते हैं यहाँ पे 50 मिनट। सो टोटल जो हमारे टेस्ट की ड्यूरेशन होती है वो होती है 120 मिनट। गाइस 120 मिनट यहाँ पे सेक्शनल वाइज टाइमिंग आपको दी जाएगी। लाइक आपका सबसे पहला सेक्शन आएगा न्यूमेरिकल एबिलिटी का, तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपको uh, उसमें आपके फोर्टी मिनट दिए जाएंगे आपको। एंड सेकंड जो हमारा होगा वर्बल, तो वर्बल में भी इसी तरीके का आपको थर्टी मिनट एंड then आपका फिफ्टी मिनट। टोटल टाइम हमारी यहाँ पे है वन ट्वेंटी मिनट।
ओके, अगर हम बात करें अब एक एक करके आपको न्यूमेरिकल एबिलिटी में कौन से टॉपिक देखने को मिलेंगे, वर्बल एबिलिटी में कौन से टॉपिक हैं, रीजनिंग एबिलिटी में, तो मैं सारे टॉपिक यहाँ पे शो करने वाला हूँ, जिससे आप यहाँ से नोट कर सकते हैं आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पे प्रिपेयर करना है एंड कहाँ से आपको प्रिपेयर करना है। तो गाइस अगर आपको रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है फॉर एप्टीट्यूड, तो चैनल पे एक सेपरेट वीडियो है how to prepare for aptitude round, तो आप वो वीडियोस दे सकते हैं, जिससे आपको एक क्लियर कट आइडिया मिल जाएगा कि एप्टीट्यूड को कहाँ से प्रिपेयर करना है, उसके रिसोर्सेज कहाँ अवेलेबल हैं एंड कौन-कौन से टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करना है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। ओके, जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि कौन से टॉपिक, सो न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए हमें कौन से टॉपिक को प्रिपेयर करना है वो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, like LCM, HCF, divisibility, probability, speed and distance, number system, profit loss, equations, ratio and proportion and percentage, average, probability, clocks and calendar and coordinate geometry. तो काफ़ी सारे टॉपिक हैं जो न्यूमेरिकल एबिलिटी में आपको प्रिपेयर करना है एंड इन्हीं सारे टॉपिक से आपको वहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तीन से चार, एक एक दो दो क्वेश्चन सारे टॉपिक्स के आपको मिलेंगे। लाइक यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो वेटेज होता है वो टाइम एंड वर्क का, प्रॉफिट लॉस का एंड डेटा इंटरप्रिटेशन। गाइस अभी क्या हो रहा है कि डेटा इंटरप्रिटेशन के क्वेश्चन लॉजिकल रीजनिंग में ऐड किए जाते थे, बट अब वो क्वांट्स के टॉपिक में एक से दो क्वेश्चन डेटा इंटरप्रिटेशन के ऐड होने लगे हैं, तो आपको डेटा इंटरप्रिटेशन भी प्रिपेयर करके जाना है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर लॉजिकल टॉपिक्स की, तो लॉजिकल रीजनिंग में बेसिकली जो मैंने टॉपिक यहाँ पे नोट किए हैं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लेकिन आपको मेन फोकस करना है seating arrangement and non verbal reasoning and blood relation and data sufficiency basically. तो उसमें यहाँ पे coding decoding and directional sense and seating arrangement, visual reasoning, blood relation, flow chart, statement and conclusion, data sufficiency. So guys यहाँ पे सीटिंग अरेंजमेंट के तीन से चार क्वेश्चन आते हैं। लाइक आपको एक सीटिंग अरेंजमेंट दिया जाएगा, उसकी बेसिस पे उसी लेवल के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस बना के तीन से चार लेवल आपको दिए जाएंगे उन क्वेश्चंस के, लाइक बेसिक उसमें चेंजेस कर करके। एंड अगर हम बात करें नॉन वर्बल रीजनिंग की, तो नॉन वर्बल रीजनिंग में हमारे वो डायग्रामेटिक क्वेश्चन आते हैं, लाइक मिसमैच है डायग्राम, या फिर कौन सा डायग्राम मैच कर रहा है, कौन से डायग्राम में चेंजेस हैं रिक्वायर्ड हैं, तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे फॉर लॉजिकल टॉपिक के लिए। तो सारे टॉपिक आपको प्रिपेयर करना है फॉर लॉजिकल रीजनिंग। अगर हम मूव करते हैं यहाँ पे वर्बल टॉपिक पे, तो वर्बल के लिए आपको बेसिक्स ऑफ ग्रामर, आपकी इंग्लिश ग्रामर बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए, like vocabulary, antonyms and synonyms, jumbled up sentence and preposition and conjunction. जो preposition and conjunction and articles वो टॉपिक है वो हमारा फिल इन दी ब्लैंक्स वाले सेक्शन में पूछा जाता है, जिसके आपको तीन से चार क्वेश्चन मिलेंगे। उसमें आपको प्रीपोजिशन का भी फिल इन दी ब्लैंक्स मिल जाएगा, कंजक्शन का भी, एंड ऑल्सो आपके डायरेक्ट इनडायरेक्ट सेंटेंस भी यहाँ पे आते हैं, spotting errors and sentence rearrangement, sentence correction and paragraphs. Basically जो पैराग्राफ्स के जो रीडिंग के रीडिंग पैसेज के क्वेश्चन आते हैं वो आपको लास्ट में भी देखने को मिल सकते हैं या फिर बीच में भी देखने को मिल सकते हैं। तो I would like to suggest that कि आपको वो रीडिंग पैसेज के क्वेश्चन है वो क्या होता है, वो पैसेज को पढ़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो वो आप स्किप करके पहले सारे क्वेश्चंस को कीजिए, देन आपको जितना टाइम मिला है फ्री टाइम आपका यहाँ पे वर्बल के लिए थर्टी मिनट है ना, तो थर्टी मिनट में आपको लास्ट टाइमिंग में आप अपने पैसेज को पढ़ के आंसर कर सकते हैं, बिकॉज वहाँ पे थोड़ा सा लेंदी पैसेज होता है तो उसको पैसेज को पढ़ने में टाइम लगता है। तो हम बात कर चुके हैं यहाँ पर टॉपिक्स की कि आपको कौन से टॉपिक पढ़ना है, किस तरीके से प्रिपरेशन करना है। अब बात करते हैं after clearing the online test आपका होता है technical interview. So technical interview की हम बात करते हैं। ओके, सो अगर हम बात करें यहाँ पे टेक्निकल interview की, जो कि आपका होता है ऑनलाइन टेस्ट के बाद। आपने अगर ऑनलाइन टेस्ट क्लियर कर लिया देन आपका होता है technical interview. And guys technical interview आपका होता है अप्रॉक्स 45 मिनट तक। तो आप टाइम के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं अंदाज़ा कि हमारा टेक्निकल interview में क्या-क्या पूछा जा सकता है एग्जैक्टली। तो गाइस यहाँ पे बेसिकली जो आपसे पूछा जाएगा वो आपके रेज्यूमे, रेज्यूमे से रिलेटेड चीज़ें, आपने रेज्यूमे में क्या मेंशन की हैं चीज़ें, लाइक आपकी टेक्निकल स्किल्स, आपके projects and domain related question, जिस डोमेन में आपने अपनी ग्रेजुएशन की है, स्टडी की है, उससे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे domain related. Guys technical skills की अगर हम बात करें तो टेक्निकल स्किल्स में बेसिकली आपकी programming languages, programming language like C and C plus plus या जावा, जो कि आपने मेंशन की है अपने रेज्यूमे में। ओके, एंड इसके बाद, इसके बाद आपका होता है प्रोजेक्ट डिस्कशन। उसमें आपको जो भी आपने प्रोजेक्ट मेंशन किए हैं उससे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एंड इसके बाद इंटर्नशिप्स इफ़ यू हैव, अगर आपके पास इंटर्नशिप का एक्सपीरियंस है तो उससे आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे इंटर्नशिप से। एंड अगर आपका प्रीवियस एक्सपीरियंस कुछ भी है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस। ओके, तो गाइस टेक स्किल्स में बेसिकली आपको पढ़ के जाना है C and C plus plus and C and C plus plus का बेसिकली आपको OOPS concept, OOPS concept वहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाएगा। एंड गाइस यहाँ पे आपका नॉर्मल थ्योरेटिकल डिस्कशन होने के बाद आपसे कोडिंग भी कराई जा सकती है। अभी जो tcs का बीपीएस का सिलेक्शन है उसमें बच्चों से क्या शॉर्ट शॉर्ट प्रोग्रामिंग की जाती है, लाइक उसका कैसे मैं बता देता हूँ। जैसे सी प्लस प्लस के शॉर्ट प्रोग्राम हो गए लाइक जी सी डी, तो आपसे क्या पूछ सकते हैं कि जी सी डी का लॉजिक बताओ, एग्जैक्ट लॉजिक क्या है, प्रोग्राम कैसे वर्क कर रहा है। आपने प्रोग्राम तो कर दिया है एग्जैक्टली कि हमारा प्रोग्राम इस तरीके से बनेगा एंड आपने वहाँ पे ड्राई रन करके सॉरी कंपाइल करके रन कर दिया एंड आपका प्रोग्राम चल गया। अब आपको वहाँ से स्टार्टिंग से वो पूछेंगे कि आपने किस तरीके से लॉजिक सोचा एंड किस तरीके से लॉजिक बनाया एंड प्रोग्राम किस तरीके से वर्क कर रहा है exactly. And like prime number, prime number का लॉजिक, इस तरीके से वो लॉजिक भी पूछ सकते हैं आपसे, प्रोग्राम भी करवा सकते हैं एंड डायरेक्टली।
इस तरीके से आपको शॉर्ट शॉर्ट प्रोग्राम्स पूछे जा सकते हैं इन टेक्निकल interview. तो हम डिस्कस कर चुके हैं टेक्निकल interview में प्रोजेक्ट का डिस्कशन होगा, इंटर्नशिप का डिस्कशन होगा, आपकी टेक्निकल स्किल्स का डिस्कशन होगा, प्रोग्रामिंग स्किल्स का डिस्कशन होगा एंड आपको सारे सब्जेक्ट्स पढ़ के जाने हैं अपने कंप्यूटर साइंस से related like O S, C N and D B M S, because हमारे सारे कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड सब्जेक्ट से वहाँ पे डिस्कशन होगा। आपके शॉर्ट शॉर्ट थियोरेटिकल क्वेश्चन वहाँ पे पूछे जाएंगे ऑपरेटिंग सिस्टम से, कंप्यूटर नेटवर्क से एंड डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम से। एंड एस क्यू एल की क्वेरीज भी वहाँ पे की जा सकती हैं, लाइक वो आपको छोटी छोटी क्वेरीज भी दे सकते हैं करने के लिए, आपको डेफिनेशंस भी पूछ सकते हैं डी बी एम एस से। And after clearing the technical आपका होता है फाइनल राउंड, जो कि हमारा होता है H R round. So H R round में बेसिकली आपका family discussion, sorry family background verification type and and behaviour question. Basically जो हमारे सारे क्वेश्चन होते हैं वे बिहेवियर बिहेवियर यहाँ पे डिस्कशन आपका होता है। तो गाइस बेसिकली Hr interview को क्रैक करने के लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है जिसमें मैंने एक पीडीएफ दी है जिसमें possible number of question with answer है फॉर Hr interview. अगर आपने वो पीडीएफ डाउनलोड कर ली तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा। इसमें मैंने सारे क्वेश्चन दिए हैं विद आंसर, आपको किस तरीके से आंसर करना है एंड Hr interview में कौन कौन से पॉसिबल क्वेश्चन हैं जो पूछे जा सकते हैं। तो आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से वीडियो, उसकी लिंक मैंने सॉरी वीडियो पीडीएफ और उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से जाके आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो उससे आपका एचआर राउंड क्लियर हो जाएगा पूरा। तो गाइस इस वीडियो में हम बात कर चुके हैं tcs का, बीपीएस का selection process like online test and technical interview and HR interview. I hope कि वीडियो पसंद आई होगी। आगे की वीडियोज़ में हम इसी तरीके के कंपनी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको देते रहेंगे। So thank you guys, thanks for watching.